हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, इससे मेरी आने वाली हर नई रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेंगी। अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाने जा रहे हैं Murgh Musallam With Rice. Murgh Musallam की ग्रेवी भी बनती है, बट हम राइस में बना रहे हैं। तो ये मैंने डेढ़ किलो चिकन लिया है। ये मैंने अक्खी चिकन ली है, इस पर मैंने कट लगा लिए हैं। आपको अच्छी तरह से गहरे कट लगाने हैं और इसको अच्छे से वॉश करके मैंने किचन टॉवल से इसको इस तरीके से पोंछ लिया था ताकि इसका जो भी पानी है वो सूख जाए। तो सबसे पहले हम इसका मैरिनेशन रेडी कर लेते हैं। ये मैंने सौ ग्राम दही लिया है, इसको मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया था और इसको डाल देंगे। इसमें ज़्यादा पानी वाला दही नहीं है हमारा, आप चाहे तो हंग Curd का भी यूज़ कर सकते हैं। वन tblspn अदरक लहसुन का paste, two teaspoon green chilli paste और वन टीस्पून मैंने सिरका इसी में मिला दिया है। मेरी हरी मिर्चें फीकी है इसलिए मैंने टू टीस्पून ली है, अगर आपकी तेज़ है तो आप हिसाब से डालिएगा। मसालों में मैंने वन टीस्पून कश्मीरी मिर्ची ली है, हाफ़ टी स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून Chaat masala, half teaspoon black pepper, one teaspoon salt और टू टीस्पून मैंने तंदूरी पाउडर लिया है, तंदूरी मसाला। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है चिकन में। और चाट मसाले में भी नमक होता है तो आप चख लीजिएगा नमक को, फिर हिसाब से डालिए। रेड फूड कलर लिया है मैंने, इससे हमारी चिकन पर बहुत अच्छा कलर आ जाएगा। और हाफ Lemon juice डाल देंगे। मसालों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब चिकन पे अच्छी तरह से हमें मसालों को लगा लेना है। इसके कट्स में फिंगर को इंसर्ट करके अच्छे से मसाले लगा लीजिए। एक एक कट्स में आपको मसालों को अच्छी तरह से अंदर तक लगा लेना है। अंदर भी आप चिकन में जो अंदर का पार्ट है उस पर भी आप लगा लीजिए मसाला।
इसको पलटी करके इसके बैक साइड पर भी अच्छी तरह से मसालों को लगा लीजिए। ये देखिए अंदर तक लगाया है मैंने। तो इसको हम, मैं तीन घंटे के लिए मैरिनेट होने रख दूँगी। आप चाहे तो overnight भी रख सकते हैं। जितना आप मैरिनेट करोगे उतना अच्छा आपका चिकन Murgh Musallam बनेगा। तो जब तक हमारा Murgh Musallam मैरिनेट हो रहा है, हम राइस बना लेते हैं। मैंने तीन बड़े चम्मच तेल लिए हैं, उसमें खड़े मसाले डाले हैं, तेज़पत्ता, ज़ीरा, दालचीनी, लौंग, हरी इलायची, बड़ी इलायची और एक स्टार फूल डाला है। गरम मसालों के तड़क जाने के बाद इसमें मैंने पाँच प्याज ली थी, उसको चॉप कर लिया था। तो प्याज को हम डालकर इसमें ब्राउन कर लेंगे। ज़्यादा ब्राउन बिरिस्ता नहीं बनाना है, हल्का ब्राउन कर लेना है। तो ये देखिए ब्राउन हो चुकी है। वन tblspn अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। और ये मैंने बारह तेरह हरी मिर्चों का पेस्ट बना लिया है। मेरी फीकी है, इसलिए मैं ज़्यादा डाल रही हूँ। मैं पौना किलो राइस बना रही हूँ, उस हिसाब से मैंने इतने मसाले डाले हैं। अगर आप कम बना रहे हैं तो आप मसालों को कम कर दीजिए, क्वांटिटी मसालों की। तो अदरक लहसुन हरी मिर्ची भुन गई है। टू टीस्पून धनिया पाउडर और टू टीस्पून गरम मसाला डालेंगे। Murgh Musallam का जो राइस होता है वो बहुत ही कम मसालों में बनाया जाता है, ज़्यादा मसाले नहीं होते उसमें। तो ये मैंने जो हमने चिकन मैरिनेट किया था उसका मसाला बच बच गया था, तो वो हम इसमें डाल देंगे। इससे अच्छा फ्लेवर आ जाएगा हमारे राइस में, आपको वेस्ट नहीं करना उसको। और ये one and half table spoon मैंने दही डाला है, इनको भी मिक्स कर लेंगे। टू टीस्पून भरकर मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और हाफ़ Lemon juice डालेंगे। ये मैंने थोड़ा पुदीना लिया था, उसको हल्का सा चॉप कर लिया है। और ये हरा धनिया लिया है एक कटोरी भरकर डाल देंगे इसमें। ये मैंने कैप्सिकम लिए हैं, इनको कट करके मैंने डाल दिया है। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, मगर इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है राइस में। आप चाहे तो इसमें गाजर का भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने पौना किलो बासमती चावल लिए हैं, इनको मैंने आधे घंटे के लिए भिगो कर रखा था, ये इसमें डाल देंगे हम।
तो चार गिलास मेरे चावल थे तो मैं इसमें पाँच गिलास पानी डालूँगी और इसको मिक्स कर लेंगे। फुल फ्लेम पर पानी सुखा लेंगे। पानी सूखने के बाद इसको हम दम दे देंगे। तो जब तक हमारा चिकन पक रहा है तब सॉरी हमारे राइस पक रहे हैं तो ये हमारा चिकन मैरिनेट हो चुका है। इसको हम ग्रिल कर लेते हैं। मैं इसको अवन में बना रही हूँ। अवन में मैं इसको रोस्ट करूँगी। आप चाहे तो इसको पैन में भी बना सकते हैं। तो ये सलिया मैंने इसमें डाल दिया है। इसको हम फिट कर लेंगे चिकन को। इस तरीके से आपको डालना है इसके अंदर। इंसर्ट कर देना है अच्छी तरह से। ये इसके लेग को आप धागों से बांध लीजिए, दोनों लेग को। तो ये देखिए मैंने इसको फिट कर दिया है। अब हम इसको अवन में रख देंगे। तो अवन में मैंने चिकन को रख दिया है। इसको मैं 250 टेम्परेचर पे 60 मिनट्स के लिए बेक होने दूंगी। ये ट्रे पर मेरा चिकन लग रहा था थोड़ा, तो मैंने इस ट्रे को चेंज करके बाद में एक पतली सी प्लेट रख दी थी। तो ये देखिए राइस हमारे दम हो चुके हैं। पानी सूखने के बाद हमने इसको पंद्रह मिनट के लिए दम दे दिया था लो फ्लेम पर। तो डिश आउट कर लिया है मैंने। हमारा Murgh Musallam With Rice बनके बिल्कुल रेडी है। मैंने बॉईल किए हुए एग से इसको डेकोरेट किया है। अगर आप एग डालना चाहें तो दम में भी डाल सकते हैं। प्याज से मैं इसको थोड़ा डेकोरेट कर लूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही लजीज होता है। आप इसे पार्टी में बना सकते हो, घर पर मेहमानों को दावत में बना सकते हो।